वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to R O A R O by study for civil services myself Alka Pandey. तो दोस्तों हम पढ़ रहे हैं एंशिएंट history ऑफ इंडिया और आज हम लोग देखेंगे CHOLA EMPIRE के बारे में। CHOLA EMPIRE की अगर बात करें तो it is founded by Vijayalaya and its real founder is Rajaraja first. Chola empire का जो फाउंडर था वो विजयालया था, लेकिन हाँ CHOLA EMPIRE को जिसने पीक पे पहुंचाया, काफ़ी ज़्यादा जिसने साम्राज्य को फैलाया था वो था राजराज फर्स्ट, इसलिए इसको रियल फाउंडर भी बोला जाता है CHOLA EMPIRE का। लास्ट रूलर थे राजेंद्र थर्ड। इनकी कैपिटल CHOLA EMPIRE की थी तंजोर, ठीक है। After this Rajendra first made Gangaikonda Cholapuram the capital of Cholas, ठीक है। इसकी कैपिटल तंजोर थी, लेकिन हाँ राजेंद्र फर्स्ट ने गंगाई कोंड चोलपुरम को चोलास का कैपिटल बनाया था। सब कैपिटल थी कांची, रेजिडेंशियल कैपिटल थी पलाईरई, उरयूर, उरयूर अर्लीस्ट रेजिडेंस था चोलास का। तंजोर जो था वो चोलास के एक्सीलेंस का सेंटर था। अगर चोलास के नेशनल एम्बलम की बात करें तो टाइगर था। Feudal lordship, the Cholas were feudatories of Pallavas. इसके बारे में आगे देखेंगे। The most powerful enemies of Cholas are western Chalukyas of Kalyani. जो वेस्टर्न चालुक्याज ऑफ कल्याणी थे वो मोस्ट पावरफुल एनिमीज थे चोलास के। अब एक एक करके एम्परर्स के देख, बारे में देख लेंगे। तो सबसे पहले है विजयालया। विजयालया की अगर बात करें तो the revival of Chola power began under the leadership of Vijayalaya around 850 AD। ठीक है, 850 एडी में जो चोला एम्परर, जो चोला किंगडम था उसकी पावर जो है बढ़ने लगी थी under the leadership of Vijayalaya. And Vijayalaya was the feudatory of Pallavas and he established the independent Chola state competing with both Pallava and Pandya state. दोनों पल्लवा और पांड्या स्टेट के साथ कंपटीशन करते हुए विजयालया ने चोला, चोला स्टेट का फाउंडेशन रखा, ठीक है। After the defeating Pandyas Vijayalaya took over Tanjore, ठीक है। पांड्या को हरा करके विजयालया ने तंजोर पर अधिकार कर लिया and he built a Durga temple at Tanjore, ठीक है। विजयालया ने तंजोर में दुर्गा टेम्पल बनवाया। आगे नेक्स्ट रूलर रहता है उसके बाद आदित्य फर्स्ट, जिसका टाइम पीरियड है 8671 एडी से लेकर के 907 एडी तक। तो initially he was the feudatory of Pallava under the Aparajita Varman, but later Aditya killed Aparajita Varman in the battle of Sripura Puramviyam and took possession of Tondamandalam. Aditya first की स्टोरी ये रहती है कि इस, ये क्या करता है कि अपराजित वर्मन, अ, को मार देता है under the battle of Sripuram Puramviyam और तोंडा मंडलम पर अधिकार कर लेता है। On this occasion he assume the title of Kodandaram. Kodandaram का टाइटल लेता है Aditya first. Solar eclipse is mention Takkolam inscription of Aditya first. तो आदित्य फर्स्ट के बारे में ये बातें हो गई। सबसे पहले तो ये अपराजित वर्मन को मार करके राजा बन जाता है और कोंडन, कोंडनडरम का टाइटल इसके पास हो जाता है और इसी के टाइम में एक इंस्क्रिप्शन है तक्कोलम, जिसमें एक सोलर इक्लिप्स के बारे में मेंशन किया गया है। ठीक है, इसके बाद, अ, आता है नेक्स्ट, नेक्स्ट किंग है परांतक। परांतक फर्स्ट। परांतक फर्स्ट का टाइम पीरियड है 907 एडी से लेके 955 एडी तक। तो इसमें इसके बारे में है कि a detail amount of local rural administration is found in two inscription obtain from Uttaramerur in 919 AD and 921 AD of Parantaka first. ठीक है, इसमें दो इंस्क्रिप्शन मिले हैं उत्तम मेरूर, अ, में, जो कि आपके परांतक वन से बिलोंग करते हैं। इसमें लोकल रूरल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में काफ़ी ज़्यादा जानकारी पता चलती है। The first, first all powerful Chola Chola ruler was Parantaka first. Parantaka first जो है एक पावरफुल राजा था चोला किंगडम का, and some historian consider him to be the real founder of Chola power. ठीक है, तो कुछ हिस्टोरियन जो हैं वो परांतक फर्स्ट को भी रियल फाउंडर मानते हैं। And he defeated combined army of Pandya and Sinhala king in the battle of Vellore and took control of Madra. ठीक है, बैटल ऑफ वेल्लोर जो होता है इसमें परांतक फर्स्ट जो है वो पांड्या और सिंहला किंग दोनों की कंबाइंड आर्मी को हरा देता है और माद्रा पर वो कंट्रोल कर लेता है। And on this occasion he assume the title of Madurai Konda. ठीक है, मदुरई कोंडा का टाइटल इसे मिलता है। कुछ टाइटल्स पे ध्यान दीजिएगा। ठीक है, जो बैटल ऑफ वेल्लोर है इसमें ब-, पल-, पांड्या किंग्स और सिंहला किंग्स को हराने के बाद, मद्र पे कंट्रोल करने के बाद ही assume the title of Madurai, Madurai Konda. फिर आगे देखते हैं, नेक्स्ट टाइटल है आप इसका Virachola. Virachola to commemorate the victory of Rashtrakutas and he perform the yagnas name Hem, Hemgarbha and Tulabhara. ठीक है, इसने कुछ यज्ञ भी परफॉर्म किए थे जिसका नाम था हेमगर्भ और Tulabhara. And Parantaka first also lead an unsuccessful expedition to Sri Lanka. फिर है in the period of Parantaka first Venkata Madhava was the Bhashyakara of Rigveda. ठीक है, Venkata Madhava was the Bhashyakara of Rigveda. He build the and he built the Dhabra Bhasa to worship Shiva. He filled Shiva temple of Chidambaram with gold. तो ये सारी चीज़ें हैं परांतक फर्स्ट के बारे में। और नेक्स्ट है कि he was defeated by Rashtrakuta ruler Krishna third in the battle of Takkolam in 949 AD and took control of Tondamandalam. On this occasion Krishna third held the title of oppressor of Kanchi and Tanjore. ठीक है, Gandharaditya's wife is Sembian Mahadevi and she was the mother of Uttam Chola and Arijaya's son was Parantaka second. तो मेन देख लीजिए कि परांतक फर्स्ट के बारे में क्या है कि कुछ हिस्टोरियन इसको बोलते हैं real founder of Chola kingdom. क्यों? क्योंकि इसने बैटल ऑफ वेल्लोर में मद्र पे कंट्रोल कर लिया, पांड्या और सिंघला किंग्स के कंबाइंड आर्मी को हराया था और जिसलिए इसको टाइटल मिला था मुद्रई कोंडा, ठीक है, मदुरई कोंडा। नेक्स्ट है, और जो इसका टाइटल है वीरा चोला, वो कमेमोरेट करता है द विक्ट्री ऑफ राष्ट्रकूटास को। नेक्स्ट है, इसके बारे में और चीज़ें हैं कि इसने कुछ यज्ञ परफॉर्म कराए थे जैसे हेमगर्भ, तुलाभार। उसके बाद है ये इसने, इसने क्या किया था कि he was defeated by Rashtrakuta ruler third Krishna third, जो कि बैटल ऑफ तक्कोलम में, बैटल ऑफ तक्कोलम 949 एडी में हुआ था। और जो है इसके बारे में और ढेर सारी चीज़ें हैं। कृष्णा थर्ड के बारे में है कि he held the title of oppressor of Kanchi and Tanjore, क्योंकि इसने बैटल ऑफ तक्कोलम में परांतक फर्स्ट को हराया था। फिर आता है परांतक सेकेंड। परांतक, अब बात आती है परांतक सेकेंड, जिसका टाइम पीरियड रहा है 956 टू 973 एडी। इनके बारे में इंपॉर्टेंट ये है कि द ओल्डेस्ट चोला इंस्क्रिप्शन जो है कॉपर इंस्क्रिप्शन ताम, तामरानु सासना, सासना, ये बिलोंग टू परांतक सेकेंड। ये कॉपर इंस्क्रिप्शन जो है परांतक सेकेंड से बिलोंग करता है। Sundar Chola also invaded Sri Lanka and his wife वा-, Vanavan Mahadevi committed sati after her, after his death. ठीक है, सुंदर चोला इस, इन्होंने श्रीलंका पर भी, इन्होंने भी श्रीलंका पर इन्वेड किया था। एंड नेक्स्ट है आगे Thiruvalangadu inscription wrote praises Parantaka second for good governance and status that he was born to eliminate evil from world like Manu. ठीक है, इनके बारे में तारीफ की गई थी इस इंस्क्रिप्शन में। Despite being staunch Shaiva he was liberal to Buddhism. फिर है शैविज्म का फॉलोअर होने के बावजूद भी ये बुद्धिज्म के प्रति भी काफ़ी ज़्यादा लिबरल था। In his commendation inscription, Lord Buddha is prayed for his strength and prosperity and his son Aditya II was killed by Uttam Chola. ठीक है, लास्टली ये डेथ, इसकी डेथ हो जाती है because of grief of his son's demise, uh, in his own golden palace in Kanchi. ठीक है, नेक्स्ट अगर आगे बढ़ें उत्तम चोला के बारे में तो the oldest gold and silver coins of Cholas belong to Uttama Chola. ठीक है, उत्तम चोला को ही गोल्ड और सिल्वर कॉइन इशू करने का क्रेडिट जाता है, the oldest gold and silver coins of Chola. ठीक है, and Uttama Chola became the king after Parantaka second. क्यों? क्योंकि उसने जो परांतक सेकेंड का बेटा था उसको मार दिया था। In fact Uttama Chola forced Parantaka second to make him successor, not his own younger son Rajakesari Arulmozhi Varman, यानी राजा राज फर्स्ट। ठीक है, फिर है राजा राजा फर्स्ट ने भी कॉम्प्रोमाइज़ किया था उत्तम चोला के साथ to avoid civil war that he could become the king in place of Uttama Chola children after his reign. ठीक है, तो ये चीज़ें समझ रहे हैं। इसमें सबसे पहले क्या हुआ था, उत्तम चोला ने क्या किया था, परांतक सेकंड के बेटे को मार दिया था। बाद में उत्तम चोला ने परांतक सेकंड को फोर्स किया कि उस उत्तम चोला को राजा बनाया जाए, ना कि उसके छोटे बेटे राजा राज फर्स्ट को। फिर वहीं राजा राज फर्स्ट जो था, इसने उत्तम चोला के साथ बात की और ये बोला कि जो इंटरनल सिविल वॉर होती है उसको अवॉइड करने के लिए उत्तम चोला के बच्चों की जगह राजा राज फर्स्ट को जो है राजा बनाया जाए। From, from this time he started working as a crown prince and after Uttam Chola he became the king according to the agreement. ठीक है, तो इसलिए उत्तम चोला के टाइम पे राजा राज फर्स्ट जो कि परांतक सेकंड का छोटा बेटा था, उसने, अ, क्या किया, वो तभी से क्राउन प्रिंस की तरह काम करने लगा और उत्तम चोला के चिल्ड्रन की बजाय राजा राज फर्स्ट उत्तम चोला के रेन के बाद राजा बनता है। ठीक है, अब जो है राजा राज फर्स्ट की बात करें, जिनका टाइम पीरियड रहा है 985 टू 1014 एडी। इनका ओरिजिनल नेम रहा है Arumoli Varman. Arumoli Varman. Raja Raja he held the title on the occasion of coronation and इनके पास और भी टाइटल थे, एक था Teling Kulantak to commemorate Kalinga victory, single Singaltak to commemorate Sinhala victory, Jayagond commemorate Pandya victory, Chola Narayan commemorating conquest of western western Ganges. Raja Raja had called the Lopez Lopez in Chinese sources. According to Nilkantha Sastry, the name यानी title is the music of history and this king यानी Raja Raja love this music. ठीक है, ये थे related to Kalinga victory, Sinhala victory, Pandya victory, western Ganges, इसलिए इनको रियल फाउंडर बोला जाता है chola Empire का। ठीक है, और <clears throat> आगे देखें तो in 1985 AD the son of Vanavan Mahadevi named Arumoli Varman Raja Raja ascended the Chola throne. ठीक है, and it is considered to be actual founder of Chola Empire which transformed the Chola kingdom into an empire. ठीक है, आगे Lok Mahadevi Danta Shakti Vintaki is the head queen of Raja Raja. फिर आगे बढ़ते हैं, राजेंद्र फर्स्ट की बात करें अगर तो इनका टाइम पीरियड रहा है 1014 से 1044 एडी। टाइटल इनके पास है Gangaikonda, assume this title on the succession of Ganga valley campaign. इनका surname historian Smith called him Napoleon of the south. Historian Smith ने इनको यानी राजेंद्र फर्स्ट को नेपोलियन ऑफ साउथ बोला हुआ है। Rajendra was the worthy son of first qualities. Nilkantha Sastri keep Raja Raja Rajendra in the same temple in which Philip and Alexander of Macedonia are great. ठीक है, ये इतने सक्षम और इतने पावरफुल किंग्स थे कि नीलकंठ शास्त्री जो कि एक इतिहासकार हैं, इन्होंने राजा राज और राजेंद्र इन दोनों को फिलिप और अलेक्जेंडर की लाइन में रखा हुआ है, ठीक है। वो जैसे अलेक्जेंडर महान था उसी प्रकार अपने समय में राजराज और राजेंद्र फर्स्ट भी महान राजा हुआ करते थे। Raja Raj had appointed Rajendra at as his successor crown prince during the life time and Rajendra first had declared Rajadhiraj first as crown prince early in this his reign, ठीक है। इनसे रिलेटेड कुछ इंस्क्रिप्शन देख लेते हैं। पहले तो है Thiruvalangadu inscription, Rajendra son Rajendra Rajendra South East Asia victory is mention in it. फिर है करंडई ताम्र ताम्रपात्र, इसमें क्या है कि राजेंद्रा सिंहला और श्रीलंका विक्ट्री इसमें मेंशन है, ठीक है। और कुछ इंस्क्रिप्शन है जैसे किलूर इंस्क्रिप्शन है, सेम्बियन महादेवी इंस्क्रिप्शन है, ये सारे इंस्क्रिप्शन राजेंद्र फर्स्ट से बिलोंग करते हैं। इनके कुछ अचीवमेंट देख लेते हैं। इसमें है इन्होंने ही डग अ सिक्सटीन माइल यानी forty kilometre long pond for irrigation, irrigation पे काफ़ी ज़्यादा काम किया। He is credited for starting Cholganga pond and construction of a canal, ठीक है। इन्हीं के टाइम से चोलगंगा पॉन्ड और कनाल कंस्ट्रक्शन का भी क्रेडिट इन्हीं को दिया जाता है। Introduced many type of gold, silver and copper coins. On this, his favorite title Gangaikonda Chola has been inscribed. ठीक है। Establishment of school for study of Vedic literature, hold held the title of Pandit Chola, ठीक है। इसीलिए इन्होंने एजुकेशन पे भी काफ़ी काम किया, वैदिक लिटरेचर के लिए स्कूल वगैरह इस्टेब्लिश किया, इसलिए इनको पंडित चोला भी बोला जाता है, ठीक है। इवन इन्होंने अपना मैसेंजर भी सेंड किया था चाइना को। And Rajendra first establish friendship with Khmer king of Cambodia. According to the Karandai copper inscription, the king of Cambodia sent a chariot to protect his Raj Lakshmi and pleaded for friendship with Rajendra first. तो इनके अचीवमेंट की अगर बात करें तो इन्होंने इरिगेशन पे भी काफ़ी ज़्यादा काम किया है, एजुकेशन पे भी काम किया है, करेंसी पे भी काम किया है। इवन इनके फॉरेन जो फॉरेन जो कंट्रीज़ थी, बाहर की कंट्रीज, चाइना हुआ, कंबोडिया हुआ, इससे भी इनके काफ़ी अच्छे टर्म्स थे, ठीक। नेक्स्ट किंग है राजाधिराज, ठीक है। Rajadhiraj died in battle of Koppam. He looted the Chalukya of Kalyani and did his Veer Bhikshika there. He assumed the title of Vijay Rajendra in Kalyani. Rajendra Dhiraj first brought the state status of great gatekeeper from Kalyani, statue of gatekeeper from Kalyani. फिर he also lead a successful expedition against Sri Lanka. Rajadhiraj first performed an Ashwamedha Yagya. He gave post of crown prince to his brother Rajendra II, not his sons. ठीक है।
तो देखिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो किंग्स हैं यही आपके विजयालया, परांतक और ये राजा राज, राजेंद्र, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट किंग हैं। इनके बाद देखिए राजेंद्र सेकंड भी आते हैं, तो इतना खास कुछ है नहीं। फिर है <clears throat> वीर राजेंद्र फर्स्ट के बारे में देख लेते हैं। वीर राजेंद्र फर्स्ट की अगर बात करें तो says one of in inscription that he once burn Kodaram with the fire in 1068 AD, made the Shailendra rule to worship his feet. फिर है Veer Rajendra also had a battle with western Kalyani Chalukya king Someshwar one and defeated the Chalukyas in the second battle of Kudal Sangamam in 1066 AD. And he committed suicide by draw, drawing in the Tungabhadra river. ठीक है, तो ये इनके बारे में है। He established Vijay Stambha on the banks of Tungabhadra river and Vijay Stambha at the, uh, Kardilagram in Raichur. और इन्होंने ही also defeated the Sinhala king Vijayabahu. And he it is revealed from an inscription 1067 AD that Veer Rajendra established a Vedic study center in Tirumukkadul, Mukkadurul and, and there was also a hostel and hospital in it. He granted land to its 40,000 Vedic Brahmins. ठीक है, एक वैदिक स्टडी सेंटर इन्होंने इस्टेब्लिश करवाया था तिरुमु, तिरुमुकुडल में, जहाँ पे उसमें हॉस्टल और हॉस्पिटल भी था। And he gifted precious gems for Chidambaram's Nataraj crown. ठीक है, और <clears throat> इनको क्या है डिस्क्राइब किया गया है as a great Tamil scholar in Buddha Mitra, Buddha Mitra's Veer सोली, सोलियम। ठीक है, नेक्स्ट किंग इसके बाद आते हैं Kulothunga first. After, after Veer Rajendra his son Adhi, Adhirajendra become the ruler. He was the last ruler of Vijayalaya dynasty. After him the Chola Chalukya descendants become the destitutes of Chola kingdom. ये लास्ट किंग थे। Uh, and year later Rajendra killed him, became the Chola Empire by name of Kulothunga first. The reign of Kulothunga begins from 9 June 107 AD and Kulothunga was the prince of Chalukya dynasty of Vengi. तो ये हमने देख लिया फुल कंप्लीट जितने भी एम्परर थे, कुलोतुंग फर्स्ट के बारे में, वीर राजेंद्र फर्स्ट के बारे में, राजेंद्र सेकेंड। ठीक है, देखिए इसमें ज़्यादा मोस्ट, मोस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए राजेंद्र फर्स्ट, इनके बारे में पूरा देख लीजिएगा। उसके बाद उसके और हैं राजा राज, उत्तम चोला, परांतक वन, परांतक सेकेंड, विजयालया। ठीक है, तो ये रहा आपका कंप्लीट chola EMPIRE. अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चोला एम्परर के बारे में, अ, एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में पढ़ेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे चोला एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में। ऐसे ही बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.